lesson plan कैसे बनावें, lesson plan कैसे लिखना चाहिए, इसको आज हम विस्तार से बात करेंगे। आइए, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो शुरू करते हैं नए टॉपिक के साथ। टॉपिक है lesson plan और शीर्षक का नाम है फिर फिर उड़ती है माटी की लौ। इसका हम एक बताएं शॉर्ट में, लेकिन आज हम विस्तार पूर्वक बनाएंगे। फिर फिर उड़ती है माटी की लौ में देखिए, पहले है विद्यालय, तो विद्यालय का नाम पहले लिखेंगे। आप जिस स्कूल में पढ़ा रहे हैं उस स्कूल का नाम, अध्यापक का नाम, टीचर का नाम, दिनांक, ये lesson plan किस दिन का है, अवधि या समय आपका 40 मिनट 45 मिनट का जो भी रहेगा उसको लिख। शिक्षण सामग्री, शिक्षण सामग्री में क्या हो जाएगा, डस्टर हो जाएगा, चौक होगा, पुस्तक होगा, और यदि आप इसके साथ उपयोग करते हैं कुछ तो उसको लिख सकते हैं। और वर्ग में यहाँ पर वर्ग दिखाएंगे, यह जो फिर फिर उठती है माटी के लौ किस वर्ग का है, तो यह है आपका सेवन क्लास का है। तो इस तरह से एक नमूना आपको बता रहे हैं, इस नमूना के माध्यम से आप lesson plan आसानी से तैयार कर सकते हैं। आइए, ये पाठ का उद्देश्य, पाठ का उद्देश्य दो भागों में बांटा गया है, सामान्य उद्देश्य और विशिष्ट उद्देश्य। तो सामान्य उद्देश्य में क्या होगा, इसको पॉइंट आप घटा बढ़ा सकते हैं और अच्छा तरीका से लिख सकते हैं। छात्रों में साहित्य के प्रति रुचि उत्पन्न करना, ये मेरा पॉइंट है। दूसरा है छात्रों में तर्क शक्ति में कुशल बनाना, छात्रों में भावनात्मक गुणों का विकास करना, ये पॉइंट है सामान्य उद्देश्य का। आगे देखिए और पॉइंट कुछ है, छात्रों में भाषा शैली और शब्दावली के प्रति कुशल बनाना, ये सामान्य उद्देश्य का कुछ पॉइंट हुआ, इसको आप घटा और बढ़ा सकते हैं। दूसरा बात करें विशिष्ट उद्देश्य, तो विशिष्ट उद्देश्य में क्या होगा, देखिए विशिष्ट उद्देश्य, उद्देश्य का दो भाग होता है, समान उद्देश्य और विशिष्ट उद्देश्य। तो विशिष्ट उद्देश्य के अंतर्गत है छात्र छात्राएं पाठ में आए कठिन शब्दों को बताएंगे, जो चैप्टर में आया है वो कठिन शब्दों को बताएंगे। यह चैप्टर वो पहले से भी पूर्व ज्ञान के रूप में पढ़े भी होंगे चैप्टर को। छात्र छात्राएं पाठ का शुद्ध उच्चारण कर सकेंगे, शुद्ध वाचन कर सकेंगे। छात्र छात्राएं माटी से बनी वस्तुओं मूर्तियों को कल्पना कर सकेंगे। छात्र छात्रा पाठ से मिले कठिन शब्द को व्याख्या करेंगे। ये विशिष्ट उद्देश्य के अंतर्गत आया। अब आगे बात करेंगे वर्ग व्यवस्था। तो वर्ग व्यवस्था देखिए वर्ग व्यवस्था, वर्ग व्यवस्था के अंतर्गत आप कक्षा ले रहे हैं तो कक्षा को किस तरह से व्यवस्थित ढंग से संचालन करें वो आप पर निर्भर करता है। तो बच्चों को क्या करेंगे, कतारबद्ध तरीका से बैठाएंगे, छात्र छात्राओं को क्रमबद्ध तरीके से बैठाना, ये वर्ग व्यवस्था का एक पॉइंट हुआ। कमजोर विद्यार्थियों को आगे बैठाना, ये वर्ग व्यवस्था का दूसरा पॉइंट हुआ। इस तरह से आप एक दो तीन और बढ़ा सकते हैं। पूर्व ज्ञान, पाठ को हम पढ़ाने से पूर्व पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं। पूर्व ज्ञान का मतलब होता है किस पाठ से संबंधित बच्चे क्या-क्या जानते हैं। पाठ में जो पाठ से संबंधित जो कहानी है उस कहानी से बच्चे किस प्रकार ओत प्रोत है, किस प्रकार वो जुड़े हुए हैं, किस प्रकार वो जानकारी है, वो पूर्व ज्ञान के माध्यम से वो बच्चे बताएंगे। देखिए छात्र छात्राओं को पाठ के लेखक से परिचित होंगे। छात्र छात्राएं जो है पाठ के लेखक से परिचित होंगे। छात्राओं को माटी से बनी वस्तुओं की जानकारी होगी, या होगी लिख दीजिए। तो इस तरह से वर्ग व्यवस्था के अंतर्गत और पूर्व ज्ञान से जुड़े ये कुछ पॉइंट हुए। नेक्स्ट प्रस्तुतिकरण। अब देखिए पाठ प्रस्तुतिकरण को कितने भागों में बांटा गया। देखिए विषय के बिंदु, अध्यापन विधि, शिक्षण विधि, टीएलएम का उपयोग, मूल्यांकन। ये एक दो तीन चार पाँच, पाँच इसको कॉलम में विभाजित किया गया है पाठ प्रस्तुतिकरण को। तो स्टार्ट करते हैं पाठ प्रस्तुतिकरण में। देखिए वो विषय, वो विषय या विषय के बिंदु, देखिए ये है विषय का बिंदु हुआ। क्या बिंदु है? फिर फिर उठती है माटी की लौ। तो अध्यापन विधि पढ़ाने का तरीका क्या है? अध्यापन विधि में क्या होगा, हम प्रश्नोत्तरी के माध्यम से भी पढ़ा रहे हैं और व्याख्या विधि से भी पढ़ा रहे हैं। तो प्रश्नोत्तरी माध्यम से जो पढ़ा रहे हैं उसमें क्या करेंगे, क्या क्या प्रश्न करेंगे, विधि व्याख्या से जुड़े प्रश्न करेंगे। पाठ में किसके वस्तुओं की चर्चा है, ये प्रश्नोत्तरी विधि है, है ना। इस पर यदि हम व्याख्या करते हैं तो व्याख्या क्या हो जाएगा, व्याख्या हो जाएगा कि पाठ में मिट्टी से बनी वस्तुओं की चर्चा है, मिट्टी से तरह तरह के खिलौने और मूर्तियां बनाई जाती है। ये व्याख्या किए और ऊपर जो है प्रश्नोत्तरी विधि से। तो ये प्रश्नोत्तरी विधि और व्याख्या विधि दोनों से हम lesson plan के माध्यम से बच्चों को पढ़ा रहे हैं। अब बात करें शिक्षार्थी कार्य। शिक्षार्थी कार्य, ये शिक्षार्थी का क्या कार्य है, इसे हम प्रश्न कर रहे हैं। तो प्रश्न को ध्यान से बच्चे सुनेंगे तो मौन स्थिति में रहेंगे, मौन धारण करेंगे। और जब व्याख्या भी हम कर रहे हैं, जब उसको चैप्टर को हम व्याख्या कर रहे हैं तो व्याख्या की स्थिति में बच्चे क्या रहेंगे, मौन धारण करेंगे, चुपचाप रहेंगे और ज़रूरत पड़ने पर वो हुंकार भरेंगे ताकि उसे पता चले, हाँ, और टीचर को भी पता चले कि बच्चे सुन रहे हैं। और उसमें यदि कुछ पॉइंट आता है, कुछ प्रश्न आता है तो वो पूछ भी सकते हैं और नहीं तो बता भी, बताया जा सकता है। तो इस तरह से मौन विधि ये शिक्षण, शिक्षार्थी कार्य हुआ। समय समय पर हुंकार भरते रहेंगे विद्यार्थी। अब देखिए यहाँ पर है पूर्व ज्ञान के आ, के बारे में वो अपने आप को कुछ बताएँगे। बच्चे जो है पूर्व ज्ञान से जुड़े, मतलब इस पाठ से संबंधित जो पूर्व ज्ञान है उससे जुड़े भी कुछ प्रदर्शित करेंगे। अब टीएलएम का काम क्या हो जाएगा? टीएलएम का काम देखिए, टीएलएम का उपयोग ये है, टीएलएम का उपयोग। आप इसको अपने तरीका से भी प्रयोग में ला सकते हैं और लिख सकते हैं। मूल्यांकन कार्य के बाद किया जाए तो मूल्यांकन कार्य हम बच्चों से जब पढ़ा रहे हैं उसी दरमियान भी हमें कुछ प्रश्न करना ताकि बच्चे सजग रहेंगे और पढ़ाई के प्रति वो जिज्ञासा व्यक्त करेंगे, पढ़ाई के प्रति वो एक्टिव रहेंगे। तो मिट्टी से बनी वस्तुओं का नाम बताइए, ये प्रश्न है। मिट्टी के किन्हीं तीन मूर्तियों का नाम बताइए। फिर फिर उठती है माटी की लौ के लेखक कौन है? ये मूल्यांकन कार्य के अंतर्गत क्या हुआ, बच्चों से पूछा गया प्रश्न हुआ। अब यहाँ देखिए, यहाँ देखिए पुनरावृत्ति। पुनरावृत्ति क्या हुआ कि जब हम 45 मिनट का क्लास ले रहे हैं तो 45 मिनट के क्लास में से 5 मिनट हमको बचाना है और 5 मिनट में क्या करना है, बच्चों को हम जो पढ़ाए हैं, जो शिक्षा दिए हैं, जो चैप्टर को हम पढ़ाएँ, उसी चैप्टर से कुछ प्रश्न आधारित हम उसको कुछ व्याख्या के रूप में बताएंगे। जैसे है कि पुनरावृत्ति में जो चैप्टर पढ़े उसी से संबंधित हम कुछ बात करते हैं। तो पाँच मिनट का समय लेकर हम बच्चों से जो चैप्टर पढ़ाएं उसी संबंधी कुछ बात करेंगे व्याख्या रूप में, शॉर्ट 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 में एक और एकदम पॉइंट। देखिए, आज हम लोगों ने फिर फिर उड़ती है माटी की लौ कहानी को पढ़ा, ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट है माटी अर्थात मिट्टी से बने अनेक वस्तुएं मिलती है, और नीचे लिखा हुआ माटी अर्थात मिट्टी से अनेक वस्तुएं बनती है, खिलौने से लेकर देवी देवताओं के मूर्तियों तक। नेक्स्ट है हम लोग मिट्टी के मूर्ति को पूजा करते हैं, जैसे गणेश लक्ष्मी। तो गणेश लक्ष्मी की पूजा दीपावली के दिन किया जाता है। अब देखिए गृह कार्य, आपको बच्चों को कुछ होमवर्क देना है, गृह कार्य देना है, ताकि बच्चे घर में भी स्टडी करें, घर में भी पढ़ाई करें। तो क्वेश्चन क्या दिए, मिट्टी से बने विभिन्न मूर्तियों का नाम लिखें। पहला क्वेश्चन, दीपावली में किस देवी देवता की पूजा की जाती है? दूसरा क्वेश्चन, इस तरह से हम एक lesson plan बनाने का कोशिश किए और यह lesson plan एक प्रा, एक प्रारूप के रूप में ही माना जाएगा। इससे आप भिन्न भी लिख सकते हैं, अलग भी लिखा जा सकता है इससे। और अंतिम में वर्ग शिक्षक का हस्ताक्षर और प्रधानाध्यापक का हस्ताक्षर ये है। तो आपको यह कैसा लगा lesson plan, आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और अपने मित्रों को भी इसे शेयर कीजिए। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर आप बने रहें।